बॉड बॉर्णिंग इस्टुनेंट्स, EAD Online Classes में आप सभी लोगों का स्वागत है, मैं सैलेंदर परकास, Faculty of Electronics and Communication Engineering, सभी लोग फड़ापण से लाइब आजए इस्टुनेंट्स, बदलाओ बैच, Electronics में आप सभी लोगों का स्वागत है, सभी लोग फड़ापण से लाइब आजए इस्टुनेंट्स अप लाइब आते ही टाइब के जो questions आप लोगों को exam में पूछे गए हैं ठीक है जिस type के questions आप लोगों को चाहे आपका UPPCL JE का exam है student इस तरीके से या NPCIL का exam है या ISRO technical assistant का exam है student आपका जैसे question student आप लोगों को पहले exam में पूछे गए हैं जो question आपको पहले पूछे गए हैं उन questions को students हम लोग काफी session से discuss कर रहे है ठीक है तो चाहे हो electrical branch का question है या electronics branch का question है तो दोनों branches के questions को different type के questions को student हम लोग discuss कर रहे है तो सबी लोग fdaपat से लाइब आ जाए फिरम लोग class को start करते सारे इस्टरेंट फिटापर से लाइब आ जाए गुड बॉनिंग गुड बॉनिंग ठीक है सारे इस्टरेंट लाइब आ जाए इस्टरेंट फिर हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं अपने सैसन को तो आज कर जो सैसन इस्टरेंट इसी तरीके से UPBCLJE और आपका NPCIL और ISRO Technical Assistant में पहले या प्रिवियस एर तक पूछे गए जो डिफरेंट कोईसन से इस्टरेंट इस तरीके से उनके को हम लोग कर रहे हैं ठीक है बिलकुल बिलकुल दोनों ब्रांचे इलेक्ट्रोनिक्स और इलेक्ट्रिकल दोनों ब्रांचे के लिए important session है इस तरीके साब का क्योंकि दोनों ब्रांचे के question यहाँ पर रखे गए इस्टरेंट आपके जो आपके से आपके नॉर्मली common subject होते हैं तो सारे question यहाँ पर आपको मिलेंगे ठीक है गुड बॉनिंग गुड बॉनिंग चलिए तो सभी लोग फटाफट से लाइव आजाए इस्ट्रेंट आप लोगों को लाइव आते ही वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें वहीं सारे इस्ट्रेंट वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें चलिए तो पहला question देखते है इस्ट्रेंट इस तरीके से बहुत ही basic सा question इस्ट्रेंट इस तरीके से आप लोगों की स्क्रीन पर है इस्ट्रेंट इस तरीके से तो अगर हम मल्टिप्लेक्सर की बात करते है इस्ट्रेंट इस तरीके से तो मल्टिप्लेक्सर क्या होता आप लोगों का कि मक्स इसको क्यों कहते है कि मल्टिपल इस पर input होते है ठीक है कि inputs क्या होते है आपके बहुत सारे यहाँ पर क्या होते है इन inputs के basis पर ठीक है यह इन inputs को select line के basis पर यह क्या करता है इस तरीके से single output को select करता है तो यह क्या है इस तरीके से अगर आप लोग देखते भी है यह ह होता है spring के साइब सा इस्परेंट इस तरीवे से single input कैसे इस तरीटा में से सिंगल एक output को करता है कि आप लोगों का मल्टीप्लेक्सर इस तरीवे से तो answer क्या बने के सा आप लोगों का राइट answer आ जाएगा ही ठीक convenient branch अभी कुछ तहीं किसे डिके चलिए बाकि सभी लोग answer देते रहें और वीडियो को like और share जरूर करें इस्टुरेंट आप लोग और जितने भी नए इस्टुरेंट है वो चैनल को subscribe जरूर करें इस्टुरेंट आप लोग और answer हर एक student दे चाहे गलत हो सही हो वर आंसर जरूर देना student आपको कि if a signal xn is equal to x of minus n कि यदि कोई signal अपनी time reversal property को follow कर रहा है कि अगर वहाँ पर आप लोग उसके mirror image को देख रहे हो ठीक है तो mirror image देखने पर वो signal अगर same दिख रहा है ऑपका- Miss of x of minus n उस case में यह हो जाता odd power signal की क्या condition होती है आपकी? कि power आपकी signal की finite होनी चाहिए ठीक है जबकी आपको क्या होना चाहिए इस तरिके से आपका energy कैसी होनी चाहिए इस तरिके से? energy आपकी infinite होनी चाहिए ठीक है यह किसकी condition है? power signal की condition वहीं अगर हम लोग energy signal की बात करते हैं इस तरीके से तो energy signal की condition होती है कि signal की energy आपकी finite होनी चाहिए ठीक है जब की power signal की कैसी होनी चाहिए इस तरीके से आपकी zero होनी चाहिए ठीक है तो यह condition है इस तरीके से अगर आपको और signal भी यहाँ पर कोई दिया होता तो इन में से कोई न कोई condition आपकी follow होने थी ठीक है तो यह जो condition given है यह किस के लिए given आप लोगों को यह आपकी condition even signal की ठीक है इतना good morning good morning नमस्ते जी ठीक है example case theta ठीक है क्या लिख रहे है सुभम जी example case theta चलिए तो अगला question देखते है इस तरीके से answer सभी लोग दें भई सारे answer देने की कोशिश जरूर करेगा अगला question देखे है कि response of an LTI system is given by the response यह एक LTI linear time invariant system कि linear इस तरीके से अगर हम लोग लेकर चलते हैं क्या का आप लोगों को linear time invariant system के लिए ठीक है energy infinite होती है बिलकुल आपका ठीक है देखे तो क्या का इस तरीके से linear time invariant एक ऐसा system जो linear भी है और time invariant भी है और दोनों property simultaneously follow हो रही है तो ऐसा system होता आपका LTI system तो LTI system में input आपका impulse response के साथ या output जो होता है इस तरीके से यह क्या होता है इस 20 तरीके से आप लोगों का LTI system का response होता है तो answer क्या निकल के आएगा इस तरीके से option A आपका right answer आएगा ठीक है core relation नहीं होगा नहीं इस तरीके से जो आप लोग लिख रहे है option C superposition आपका यहाँ पर response किसके लिए रहे है LTI system के लिए signal system में आपको पढ़ाया भी है कि कैसे होता है इस 20 तरीके साब का convolution होता है input और impulse response के बीच का ठीक है इतना सभी लोग answer देते रहे हैं और video को like और share जरूर करते रहे हैं जैसे जैसे आप लोग live आ रहे हैं video को like जरूर करें आप लोग ठीक है और ज्यादा से ज्यादा share करें अगला question देखे है इस 20 तरीके से Compenders are used in communication system to Compender होता कि इस 20 तरीके साब का Compender की अगर हम लोग full form लिखते हैं तो आप देख सकते हैं कि Compender की full form क्या होती है इस 20 तरीके से compression plus ठीक है आप लिख भी सकते है कि compression plus expansion इस तरीके से ठीक है compression plus expansion ये क्या होता है इस 20 तरीके साब का Compender की full form होती है ये क्या इस तरीके साब का Compender है आपका ठीक है तो ये क्या करता है इस 20 तरीके से कि compress करता है signal को कहां पर आपके आप जब आपका क्या होता है transmitting portion पर या आउडलेशन से पहले ठीक है और expand करता है signal को कहाँ पर आपका receiver portion पर इस तरीके से तो क्या करता है इस तरीके से basically जो competitor use होता आप लोगों का signal to noise ratio को improve करने के लिए होता है किस चीज के लिए होता है signal to noise ratio signal to noise ratio जितना ज़्यादा होगा उतना ज़्यादा signal के लिए beneficial या signal के लिए अच्छा होता है क्यों अच्छा होता है क्योंकि signal to noise ratio होता क्या experiment आपका signal power और noise power का ratio होता है और SNR अगर high है signal to noise ratio अगर high है तो इसका मत्तब signal power ज़्यादा है और signal power का अगर noise power से ज़्यादा है तो आपका data exactly यह data आपका क्या होगा right way में transmit होगा ठीक है अगला question देखिए ठीक है very good answer सभी लोग देते रहें भई सारे student answer जरूर दें अगला question लिखें measurement इस तरीके से कि icb not क्या एक बात हमेशा याद रखेगा instrument इस तरीके से गयसे याद रहने है को कभी भी किसी भी current के नीचे अगर आपका o लिखा है zero लिखा हुआ है इसका मत्तब कि आपका 나올 denote कर रहा आप लुगों को leakage current को ठीक है तो ये क्या instrument इस तरीके सा आपका ये एक आपका leakage current है ठीक है कौन सा current है instrument इस तरीके से leakage current या इसको हम लोग क्या कहते हैं इस तरीके से reverse saturation current कहते हैं तो reverse saturation बोलने का मत्तब क्या instrument इस तरीके से reverse direction में flow होने वाला saturated current और saturated या constant किसके respectively होता है ये यह saturated होता आपका applied voltage के respectively ठीक है कि voltage में आप कितना भी change करें इस current में कोई change नहीं आता है यह current totally depend करती है किस पर इस current इस तरीके साब का temperature पर और कैसे depend करती है यह भी आपको indicate कर देते है कि जितना temperature increase होगा ठीक है जितना temperature increase होगा उतना ही leakage current आपका increase होगा और किस factor से increase होता है कि temperature 1 degree Celsius बढ़ाएंगे तो leakage आपका 7% बढ़ जाएगा temperature अगर आपने 10 degree Celsius बढ़ा दिया तो leakage आपका just double हो जाएगा अपनी previous value से इसका बोलने का मतलब क्या आपको इसको reduce करना था अब तापमान को बढ़ाने से अगर यह बढ़ रहा है तो इसका मतलब तापमान को गटाने से क्या होगा आपका गटेगा तो reduced by reducing the temperature तो answer क्या आजाएगा इस तरीके साब का option D आप लोगों का right answer आजाएगा ठीक है इतना अगला question आँसर सभी लोग देते रहें भई ठीक है सारे इस्ट्रेंट answer जरूर दें ठीक है very good 7% for 1 degree ठीक है digital की class देखते हैं कब से start होगी देखें अगला question देखें कि light is confined within the core of a simple optical fiber by ठीक है तो light signal जो आपका एक optical fiber में जो आपका confined होता है इस तरीके से कौनसा principle होता आपका total internal reflection होता आपका और कहां पर होता है मेन बात ये है किस्णे दो option में total internal reflection लिखकर दिया आपको option में क्या दिख रहे है president is तरीके सहिमेंसा याद रखेगा क्या आपको समझाये भी था कि अंदर जो होता है 착rant इस तरीके से core आपका और इसको protect जो करता है आप लोगों का वह हताए आपका cladding surface इस तरी के से तो core cladding boundary पर इस तरीके से क्या होता ही आपका signal internally reflect होता है तो हम इसा याद रखेगा कि core और cladding की boundary पर आपका signal reflect होता है ठीक है option C यहाँ पर क्या है आप लोगों का यूपी PCL, JE, NPCIL और इस्टो टेक्निकल असिस्टेंट के नाम से डेटेर्ड प्रोग्राम आपका चल रहा है डेली जिसमें आपकी लाइव क्लास सुबह नौ बजे आपकी डेली लाइव क्लास भी हो रही है बाकी उसमें लेक्सर भी आप लोगों के सब्जेक्ट भी काफी कवर लगबग लगबग आपके हो चुके है कुछ बेसिक चीजें आपकी छूटी भी है वो भी आपकी धिरे-दिरे साथ-साथ होते रहेंगी ठीक है चलिए तो अगला question देखते है option C answer था compliment of this function तो देखते हैं कौन compliment पहले बताता आपका ठीक है यहाँ पर function क्या given है इस तरीके से a b plus b dot c bar ठीक है यह कैसे हो जाएगा आपका b dot c bar plus c dot d bar इस तरीके से ठीक है वो भी हो जाएगे ठीक है चलिए तो यहाँ से क्या आपको क्या करना है कि जहां dot होगा वहाँ कर देना आपको और ठीक है जहां multiply होगा वहाँ पर क्या करना है जोड़ना है जहां जोड रहा होगा जहां अलर्स होगा वहाँ आपको dot लगाना है तो simple कैसे हो जाएगा function कि डियोल अगर इसका देखेंगे यह हो जाएगा a plus b dot b plus c bar dot c plus d bar इस तरीके से यह ठीक है इस प्रेंट इतना है अब अगर हम लोग देखते हैं ठीक है यूपी पीचल जेए electrical के लिए paid course बिल्कुल आपका separate अलग सा course आपका electrical के लिए ठीक है practice set भी है paid course में सारी चीज़ें आपको वहाँ पर मिलेंगे question paper भी मिलेगा practice set भी मिलेगा lectures भी मिलेंगे doubt session भी होगा live classes होगी सारी चीज़ें available है वहाँ पर ठीक है बिल्कुल बिल्कु बूलें algebra के उपर आपको compliment लगा देना है तो a b bar या a plus b bar यह हो जाएगा आपका b bar plus c double bar हो जाएगा c और यह हो जाएगा c bar plus d अब question ने answer directly नहीं दिया है ठीक है non answer लिक रहे हैं एक दू इस्ट्रेंट आप जिएकते हैं कि non आ रहा है यह नहीं आ रहा है इसको multiply करते हैं कित गए आपका b bar यह इस तरीके से ठीक है इतना आगे बढ़ते हैं instrument इस तरीके से हूव लोग तो यह कैसा हुजाएगा आपका बार B बार D पहले यसे को multiply कर लेते हैं फिर हो जाएगा इस तरेकी से A बार C डौट C बार है तौि ये जिरो हो गया ये आजाएगा A बार CD सिंपल multiply करते है अपने आप से ये हो जाएगा आपका B बार C बार इस तरीके से आगे अगर हम लोग देखते हैं तो आज आएगा B बार D आपका ठीक है नेक्स देखते हैं इस तरीके से तो यह हो गया 0 और यह हो गया B बार C D इस तरीके से ठीक है इतना यह multiply होकर आ रहा है ठीक है ठीक है ठीक है अच्छा पैसे बहुत है कुछ कम करा दीजिए ठीक है तो पर call कर लिजेगा वैसे जहां तक हमें लगता है क्यों आपका बहुत ही कम amount इस तरीके से है फिर भी अगर ऐसे कोई problem हो सिंदु जी तो एक बार आप help line number जो वहां पर visible हो रहा होगा उस पर बात कीजेगा एक बार call करके देखेगा ठीक है चलिए तो अभी question पर ध्यान दें कोई part common आ रहा है यह आपका B bar C bar है यहां B bar C bar है दोनों को solve करेंगे तो A bar बच जाएगा तो यह दोनों terms आपकी हो गई खतम इस तरीके से यह simple A bar आ गया बाकी देखें B bar D A bar C ठीक है और कहीं पर कोई common है तो फटापट से देखें वही जरा ठीक है यह क्या आपका B bar D है त तो यह भी neglect हो गया इस तरीके से यह term भी आपकी क्या हो गई खतम हो गया इस तरीके से यहां से देखते हैं इस तरीके से तो यह कैसे आ रहा है आपका देखें कि यह simple क्या बन रहा है यहां भी CD है और यहां पर भी CD है तो यहां से क्या बचेगा इस तरीके से यहां से करते हैं कि a bar common आ रहा है तो यह बन हो जाएगा यह हो जाएगा इस तरीके से a bar plus b bar cd क्या यही आंसर आ रहा है ज़रा ध्यान से देखें कि कहीं पर अगर कुछ mistake हो रहा हो तो आपको simply जो method याद रखना है experiment आप लोगों को यह जाद रखना है कि पहले इसका deal निका लिए ठीक है फिर इसका compliment calculate कीजिए ठीक है इसको multiply करने में अगर कहीं पर कोई mistake हो तो आप लोग चेक कर सकते हैं ठीक है simply आपको क्या करना है इस तरीके से इसको solve करना है और इस तरीके से आपको multiply करना है तो अगर इ यहां तक कॉंप्लिमेंट तक तो बिल्कुल सही है multiplication को एक बार देख लिजेगा ठीक है इतना ठीक है प्लीज बता जीए electrical engineering उप्लिमेंट के लिए तो old वीडियो मिलेगा ना ठीक है जो lecture हो चुके है वो आपको old ही मिलेंगे वो तो आपके already old हो चुके है बाकि daily life classes होती है उसमें ठीक है दो से तीन lecture आपके daily life चलते हैं वो आपके fresh रहेंगे उसमें आप लोग नॉर्म ठीक है ठीक है ठीक है चलिए अगला question देखें इस तरीके से तो next question पर आईए एक question simple सा इस्ट्रेंट आप लोगों को applied mathematics का है ठीक है यूपी बीचल जेए में मिलेगा ठीक है ये तो हो गया electronics का class कब से होता है electronics की class UPPCL batch में सामको चार बज़े होती है live class आपकी ठीक है यूप अच्छा हिंदी में question लिखे नहीं है पर समझा हिंदी में ही रहे हैं सब कुछ ठीक है बिल्कुल बिल्कुल सतीसी एक बार check कर लिजेगा हमें भी ऐसा ही doubt हो रहा है कि multiplication कहीं न कहीं mistake कर रहा है इस multiplication को एक बार check कर लिजेगा ठीक है और answer match कर लिजेगा फिर अगला question देखे तो यह कैसा है आपका 5 और X हो जाएगा row को column में और column को क्या कर देंगे row में change कर देंगे और यह कैसे निकल कर आ रहा है इसको अगर हम लोग देखते हैं तो यह equal है आप लोगों के A के तो 5 X और Y 0 के तो यहां से क्या निकल कर आता है student इस तरीके से आप लोगों का देखे तो यहां से simple अगर हम लोग देखते हैं तो क्या बन कर आएगा आपका 5 इक्वल है 5 के बिल्कुल सही है यह Y इक्वल होगा आपके X के तो result क्या निकल कर आपका पहले तो निकल कर आए Y is equals to X ऐसे अगर हम लोग आगे देखते हैं तो simple कैसे हो जाएगा आपका X is equals to Y तो यह X is equals to Y यह Y is equals to X दोनों के हैं एक ही चीज है तो answer क्या आएगा इस तरीके से option B आएगा ठीक है तो simple सा इसी टाइप का mathematics का question आप लोगों को exam में पूसता है student आप लोगों को सबसे ज़्यादा जो question है आपके वो NPCI और UPPCI J में आपके applied mathematics से question है ठीक है तो लगबद 5 से 7 question कि के मैप कहां पर use होता आपका minimize the number ठीक है क्या लिकर आप लोगों का कि minimize the number of flip-flop कि minimize the number of logic gates या फिर minimize the number of इसी तरीके से अगर हम लोग देखते हैं कि minimize the number of gates and fan out in the digital circuit और design the logic gate कि कि किस चीज के लिए student इस तरीके से अगर हम लोग देखते भी है कि के मैप हम लोग use करते हैं कि किस चीज के लिए ठीक है तो हम इसा याद रखेगा student इस तरीके से कि के मैप generally किस चीज के लिए होता आपका minimize ठीक है option b c d इस question में तो confused नहीं होने चाहिए आप लोगों को यह तो simple सा question आप लोगों का यह क्या कहरा आप लोगों को कि car not map is used to ठीक है option b answer दे रहे हैं कि minimize the number of logic इसे gates in the circuit flip-flop तो नहीं होता है ठीक है gates and fan in नहीं होता है यहाँ पर answer क्या है इस तरीके से minimize the logic gate क्यों minimize होते है logic gate क्यों कि क्या करता है function को simplify करता है ठीक है क्या करता है सारे lecture आपके upload होते हैं ठीक है जैसे lecture हो जाता है उसके बाद आपके upload हो जाते हैं ठीक है लगबग 2 से 3 hours के बाद आपका upload हो जाता है अगला question लिख रहा है इस तरीकेश की simplify the expression तो simplify कीजिए simple क्या हो जाएगा ये x है ये x बार है तो पहले term में multiply पर 0 आ जाएगा फिर से x है य दूसरे term में भी 0 आ जाएगा प्लस तीसरे term में देखते हैं ये y बार है ये y है तो ये भी 0 तो resultant डिरेक्टिक इतना आगया आपका 0 आपका answer निकल कर आगया ठीक है इतना correct answer क्या हो जाएगा इस तरीके से आप लोगों का option 0 हो जाएगा क्या लिख रहे हैं c क्यों नहीं ह आपका कि maximum number of logic gates को जितना एक logic gate input पर connect कर सकता है fan in पर आपका k-map को कोई effect नहीं होता है k-map simply क्या करता है function को simplify करता है function simplify होगा आपका तो number of logic gates घटेंगे उस case में आपके ठीक है क्या घटेंगे उस circuit को उस function को बनाने के लिए number of logic gates की संख्या घटेगी आपकी सर्व ठीक है fan in क्या होता आपका कि number of logic gates किसी circuit के या किसी logic gate के input पर कितने connect हो सकता है तो वो नहीं decrease होगा ठीक है उस पर मतलब आपका उस पर कोई effect नहीं आएगा वो तो depend करता आपके circuit पर कि वो किस circuit का है या कैसी property है उसकी तो यहाँ पर answer क्या बन रहा है आपका option A आप लोगों का right answer हो depends on तो यह question सायद आपके एक दो class पहले हुआ भी था इस तरीके से ठीक है यह इसी type का ऐसा ही question एक दो class पहले किया भी था हमने question इस तरीके से आपका यहाँ पर जो आज का यह question है यह आपका UPPCL GE में पूछा गया electronics and telecommunication में पूछा गया question है क्या लिख रहा है कि PCM system में telemetry म quantization noise किस पर depend करता है तो किस पर depend करता हम इसा याद रखेगा कि quantization noise तो depend करता है इस तरीके से quantization noise का एक formula हमने ऐसे भी पढ़ा है कि twice of maximum voltage is divided by क्या होता है इस तरीके से number of levels इस तरीके से ठीके तो यहाँ से गर हम लोग देखेंगे इस तरीके से तो simple क्या निकल का हैगा आपका Vmax होता आपका Maximum Amplitude ठीक है यह क्या होता है इस तरीके से Maximum Amplitude of Signal इस तरीके से ठीक है L आपका क्या होता है इस तरीके से आप लोगों का Number of Quantization Level ठीक है यह क्या होता है इस तरीके से Number of Quantization Number of Quantization Levels इस तरीके से Number of Quantization Levels तो फिर आंसर क्या निकल कर आएगा इस तरीके से यह depend करता है आप लोगों के number of quantization level से तो option C यहाँ से क्या निकल कर आजाएगा right answer आजाएगा ठीके ठीके electrical में नहीं पूछेगा एक student लिख रहे हैं UPPCS JE के previous year के question paper को उठा कर देखें basic question communication system के आपको electrical section में भी पूछे गए हैं ठीक आप लोग previous year के questions को देख सकते हैं slayvers को देख सकते हैं वो slayvers में भी completely mention करता है तो ऐसे छोटे छोटे जो question है उनको आप जरूर याद रखेगा ठीके previous question का zero नहीं होगा सर अच्छा zero क्यों नहीं होगा यह आपका x bar है यहाँ पर हाँ यह कह रहा हूंगे न कि यह जुड़े हुए हैं यह देखे यहां से separate हैं इस तरीके से तीनों के आपके separate हैं तो तीनों cases में multiply किजिए जीरो या आएगा फिर आंसर ठीक है ठीक है चलिए अगला question देखते हैं next question पर चलते हैं क्या लिख रहा है कि ना PCM system ठीक है एक pulse code modulation system में if we increase the quantization level कि quantization levels 2 से 8 कर दिये जा रहे हैं ठीक है relative bandwidth requirement will be bandwidth पर इसका क्या effect पड़ेगा student आपका हमेशा यहाद रखें इस तरीके से अगर हम लोग देखते हैं कि bandwidth का जो formula होता है आप लोगों का pulse code modulation में बहुत सारे वह आपके pulse code इस तरीके से अगर हम दोग देखते भी हैं तो बहुत सारे formula होते हैं इस तरीके से PCM सिस्टम में ठीक है whole complement में XYZ ठीक है तो यह अगर इसकी बात कर रहे हैं कौन से कोजिशन के बात कर रहे हैं बहुत सनी ठीक है ठीक है पिश्डे कोजिशन के बिल्गुल सही कह रहे हैं कि वहाँ पर उस दिन आपको समझाये भी होगा कि sampling rate पर भी depend करता है इस तरीके से और quantization level पर भी क्योंकि quantization noise का जो formula होता है वो दोनों से relate करता आप लोगों का ठीक है दोनों पर क्या करता है इस तरीके से है ठीक है यहां अगर हम लोग लेकर चल रहे हैं इस तरीके से तो option C को इसलिए लेकर चल रहे है क्या का इस तरीके सा आपका कि डायरेक्टी जो आपका है उस case में जो bandwidth होगा आपका बीवन लिख लेते हैं इसको यह हो जाएगा आपका log based 2 of और यह हो गया 2 और multiplied by fs इस तरीके से equation number 1 ठीक है अब अगर आप number of levels को 8 कर देते हैं ठीक है इतना तो कैसे हो जाएगा यह देखे कि bandwidth second is equal to जो आपका निकल कर आएगा वो कैसे आएगा आपका log based 2 of 8 into f of s तो यह कैसे हो जाएगा equation number 2 यहां से दोनों equation को compare करते हैं अगर हम equation 2 को देखते भी instrument इस तरीके से तो b2 is equal to आप इसको लिख सकते हैं टू के power में तो यह आजाएगा आपका twice of ठीक है कैसा आजाएगा log based 2 of 2 ठीक है और multiplied by sampling frequency f of s इस तरीके से ठीक है इतना transistor OPM zener diode पहले भी काफी question करवाएं इस पर बेश ठीक है बाकी उन questions को भी करवाएंगे आप लोग जो live class app पर होते हैं वहाँ पर live रहेगा वहाँ पर वो questions आपके देरे-देरे discuss हो जाएंगे आज का जो session रहेगा सबसे पहले UPBCL JE 2014 के जो remaining questions हैं उनको discuss करेंगे हम लोग 9 बज करेंगे instrument वहाँ पर तो सभी लोग 9 बजे live रहें एप पर अब यह देखें इस तरीके से यह जो value है इस तरीके से आप लोगों का ठीक है यह काम करते है टू की पावर 3 होगा तो यह 3 होगा यह देखें इस प्रेंट यह value किसका था आपका यह value आपका B1 का तो 3 of B1 इसका मत ठीके correct answers होगा आप लोगों का 3 से होगा बिलकुल बिलकुल वो क्या हो जाएगा टू की पावर 3 होगा अगला question देखें कि the modulation system inherently most noise resistance ठीके ठीके join नहीं हो पा रहा है आप लोगों को simple करना के है आप लोग zoom app को install रखें वहाँ आपको कुछ नहीं करना है बस उसे normal install रखें और जो आपका EAD online classes app आपका वहाँ पर आप लोग live रहें वहीं से direct option आपको आएगा join live class का ठीके और वहीं से आप लोगों को live class को join करना है तो सभी लोग video को like और share करते रहें वहीं किके काफ़ी student नहीं अभी वीडियो को like नहीं किया है तो सारे student video को like जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा share करें आप लोगों अगला यहाँ पर question देखते हैं कि कौन सा modulation सबसे ज्यादा noise resistance होता है तो यह होता है student इस तरीके से आप multiple number of regenerative repeaters होना regenerative repeaters कैसे होते हैं आप लोगों के बहुत सारे यहाँ पर क्या होते हैं regenerative repeaters connect होते हैं आपके तो answer क्या जाएगा इस तरीके सा option C आप लोगों का right answer आजाएगा ठीके ठीके app में सिर्फ paid student ही live देख सकते हैं जो course में join होंगे student सिर्फ वही classes को देख सकते हैं ठी ठीके अगला question देखिए which of the following microphone does not require polarizing current तो यह question आपको पहले भी कई बार करवाया इस प्रेंट आपका इक question आप लोगों का इस तरो technical assistant में पूछा गया question आप लोगों का क्या लिखा इस तरीके से कि किस microphone में polarizing current की requirement नहीं होती है तो कौन सा होता है यह बात आपको पहले भी समझाईए यह होता है student इस तरीके से आप लोगों का crystal microphone कौन सा microphone होता है इस तरीके से crystal microphone तो option A आप question देखते है student इस तरीके से ठीक है शामल जी कहां गायब है भई ठीक है आज दो तिन बात देख रहें साइट class में यह कल भी थे class में ठीक है चलिए तो अगले question को देखें लार्ज signal bandwidth of an open is limited by कि operational amplifier का जो लार्ज signal bandwidth होता है वो किस से limited होता है तो operational amplifier में जो bandwidth limited होता हो किस से होता है slew rate से होता है क्या होता है slew rate as a request होता है explain इस तरीके से आप लोगों का पास output voltage changes with respect to input voltage ठीक है इतना क्या का इस तरीके साब का इस तरीके से आपका आपलोगों का right answer आएगा ठीक है इतना अगला question देखें ठीक है तो next question को देखने से पहले student अगर कोई भी student in subject को और detail में अगर पढ़ने चाहते हैं ठीक है तो detailed program है student इस तरीके से आप लोगों का यहाँ पर आप लोग classes को join कर सकते हैं और जितने student already joined हैं ठीक है सभी लोग courses करें और courses के आप लोगों को live रहना है 9 बजे live class होती है आप लोगों के वहाँ पर live रहिएगा आज आपका जो पहला session होगा जो starting में हम लोग करेंगे UPPCL 2014 के जो remaining question है आप लोगों के उनको solve करेंगे student इस तरीके से उसके बाद आपका जो कुछ expected question है जिसमें EDC के कुछ numerical और आपके communication system के कुछ numerical एंट एंटिना के numerical को वहाँ पर discuss करेंगे हम लोग तो सभी लोग live रहें वहाँ पर ठीक है चलिए तो अगला question देखते हैं इस तरीके से ठीक है अच्छा ठीक है ठीक है अच्छा ये दिन बर कुछ कुछ खेलते हैं अच्छी बात है कुछ की practice करते हैं खेलना चाहिए है उससे फायदा ही है वह अच्छी चीज़ केल रहे हैं वह आपको exam में भी help करेगा ठीक है अगला question देखे कि unclogged RS flip-flop तो unclogged बोलने का मतब इस तरीके से जहां पर आपके clock signal को apply नहीं किया गया है उस flip-flop में तो कौन सा flip-flop होता है इस तरीके समेशा याद रखेगा वो flip-flop होता आपका latch circuit को हम दो क्या कहते हैं unclogged flip-flop कहते हैं ठीक है तो एक RS latch के लिए जब उसे nor gate से बनाया गया है तो nor gate के case में forbidden या invalid condition कब आता आपका ठीक है तो कब आता है जिरो-जिरो कैसे होगा ध्यान से देखे है question को उओ आपको किस के लिए पूस रहा है ये ध्यान से देख लिजेगा वो नौर gate के लिए पूस रहा है आप आपका जब NAND से बनता था अपका इसलिए तो NOR गेट से बनाए था सर्क्रेट को ये आपका जो NAND गेट से सर्क्रेट था वो आपका ULTA बी सिर्जेंटेशन दे रहा था उल्टा प little current सिर्क बनाए था हम लोग न ओर गेट से बनाए थे इस तरीके से ठीकें तो तो आंसर बनेगा वो और संडीबनेगा ध्यान से देखे एक बार चेक करें अपने नोट से देखेगा कि यह तो लो लॉजिक था ठीक है लो लॉजिक पर प्रिवियस स्टेट आती है ठीक है ठीक है इतना तो आंसर क्या होगा ऑप्सटन डी होगा भई अगला question देखें ठीक है गेट से बनता है तब क्या होगा लिख रहे है ठीक है ओर गेट से तो बनता ही नहीं है ना। संदीब जी आपने flip-flop सायथ पड़े नहीं है ज्यान से और गेट से वह बनता ही नहीं है वो न Rights अगन से बनता या NAND से बनता है ठीक है अच्छा चलिए एक बार आपकी भी सुन लेते हैं एक बार रिचेक भी कर लेते हैं इसको ठीक है चलिए आप लोग अगले कोईशन का आंसर दें हम इसको तब तक रिचेक भी कर लेते हैं ठीक है आप फेस लॉग्ड ठीक है सभी लोग जरा अगले कोईशन का आंसर दें ठीक अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है इसलिए लिख भी रहे हैं बिल्कुल बिल्कुल इसको करेक्ट कर लें भई ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है इसको करेक्ट कर लें ठीक है ठीक है ठीक है इसको करेक्ट कर लें ठीक है अगर हम लोग नौर की बात कर रहे हैं ठीक है ठीक है इसको एक बार चेक कर लें option A ही answer होगा ठीक है इसा ही लिख रहे हैं भई ठीक है नौर गेट की condition है ये नैंड गेट की condition है ठीक है अगर आपका यही चीज़ आपको clocked flip-flop के ले कहता है फिर आपका answer option D हो जाता यहाँ पर इसको correct कर लें option A ही answer होगा ठीक है इसको correct कर लें option A ही answer होगा बिल्कुल ठीक लिख रहे हैं ठीक है इसको check कर लें option A ही answer होगा भई ठीक है इतना अगर यह आपका unclocked लिखे इसको clocked कर दे फिर आपका answer वही होगा जो हम लोग dictate किये हैं इस तरीके से ठीक है चलिए तो अगला question देखते हैं बिल्कुल इसको correct कर लें बई सभी लोग जो एक question था आप लोगों का RS flip-flop वाला इसको check कर लीजेगा कि answer आपका option A ही आएगा R is equal to 0, S is equal to 0 पर आप लोगों का invalid condition या forbidden input condition होगा ठीक है अगला question देखते हैं इस तरीके से thumbnail simple बनाया करिए ठीक है अच्छा thumbnail simple नहीं है thumbnail तो साइब simple ही है उसमें तो कुछ ऐसा ज़्यादा नहीं लिखा है normally thumbnail है ठीक है चलिए तो देखते हैं इस तरीके सा phase locked loop PLL is a feedback circuit consisting of ठीक है कि क्या होता है इस तरीके सा आपका कि PLL जो phase lock loop circuit होता है उसमें feedback में क्या होता है इस circuit का जैसे नाम इस तरीके से वैसे इसकी designing भी होती है सबसे पहले circuit में क्या होता है यहाँ पर आपका phase detector होता है आपका ठीक है फिर यहाँ से कर हम लोग बात करते हैं इस तरीके से अगला होता है इस तरीके सा आपका loop filter आपका ठीक है क्या होता है इस तरीके से loop filter होता है आपका ठीक है डी ही आएगा सर प्रिवियस कोईशन में ठीके डी नहीं आएगा उसका अंसर यह देखें इस तरीके से यह कहा आप लोगों का लूफ फिल्टर आपका और लूफ फिल्टर के आउट्पुट को अगर हम लोग इस तरीके से वोल्टेज कंट्रोल ऑसलेटर से कनेक्ट करते हैं अप लोगों का रवोट पको सिर्फ कौन बताना है वीडवेड सरकिट है यह कोई इस तरीके सा आप लोगों का यह होता है लूफ यह आपका वोल्टेज कंट्रोल ऑसलेटर आउसयलेटर ओसन सी आप लोगों का राइट आएगा ठीक है सिर्फ आपको फीड़एक पूछ रहा है वो पूरे सर्कुट को नहीं पूछ रहा है कि पूरे सर्कुट में क्या होता है ठीक है ठीक है ध्यान देना पड़ता है ठीक है अच्छा चलिए अगले कोईशन पर आएं जैसे आप लोग फालतों की बातों स्टार्ट हो जाते हो न तुरंट ऐसा अगर आप लोग आंसर कमेंट जो आपके क्वेशन चल रहे होते हैं उतने तेजी से अगर उनका आंसर दो जादा मजाएगा आपको भी हमें भी ठीक है एक्जामे में मजाएगा अगर कोई थोड़ा सा छोड़ी सी बात लिख देना थीक है वो नौर गेेट की जो आप बात कर रहे हैं न सुबम जी थीक है वो आपका फ्लिप फ्लॉवर क्राइश है ठीक है कि जीरो जीरो पर ठीक है एक मिनट एक मिनट ठीक है सही तो कह रहे हैं यार इस question में इस तरीके से कितना क्यों घुमा दिये हैं ठीक है forbidden input condition लिख रहा है वही आपको ठीक है hold की condition नहीं लिख रहा है ठीक है इसको fit से cycle नहीं सभी लोग ठीक है बिलकुल सही लिखे था हम यह आपका NAND है और यह NOR ह ठीक है ठीक है स्यामल जी एक बार fit से देखेगा question को कि यह आपका नौर गेट था सभी लोग ज़रा ध्यान से देखेगा बिलकुछ सही लिखे था आप लोग हमें भी घुमा दिये अपने साथ है ठीक है एक option D ही होगा ठीक है क्योंकि हमने पहले भी कहा था आपका नौर गेट जो बनाने की जरूरत थी यह जरूरत थी कि आपका आपकी बातों में आना बेकार है ठीक है आप तो हुई है क्यों कावत सुनी होगा अब आपकी बातों में आना बेकार है ठीक है आप तो ह वह है क्यों कावत सुनि जरूगे न आपने तो डूबबे डूबे संता तुमे भी ले डूबेंगा आप लोग हुए हो कि हम उद्यां आप तो नहीं आता है हमे तो गलत पता है तो आप भी गलती बताओ सब को तांकि किसी का संब नहीं हो एक्जाम में हाँ यह लोग चतुर नहीं यह चतुर रा मलिंगम है वह आपने देखियोगे ना त्री इडियाट यह वह लोग हैं कि कंपेटिशन को जीतने के दो तरीके हैं या तो सब को हरा दो और या तो सब को कुछ ऐसी चीज़ दे दो कि वह खुद हार जाएं फिर ठीक है चलिए कोईशन पर आएं आप कोईशन का आंसर दें फटावट से कि 339 आइसी इस ठीक है हाँ बिल्कुल सही कहा कि आपने बचा लिए डूबने से हम तो क्या डूबते पहले आप लोग यह डूब जाते उसमें दो सारे सारे कूईशन हो जाएंगे अब आगे आंसर दें फीफ़ फाइब टाइमर पढ़ाने को लिख रहे हैं या क्वेशन को लिख रहे हैं तीकमे रॉंग नहीं है D answer है उसका अब तो पत्थर की लखी रहे कि answer D है ठीक है अब आपकी बात नहीं सुनेंगे ठीक है अरजुन देव जी idiot में यह नहीं होता है आई होता है ठीक है अगले question पर आए question पर ध्यान ने ठीक है question का answer ने अब question का answer कोई नहीं दे रहे है यहां पर ध्यान से देखेगा कि यह क्या answer इस तरीके से कि 339 IC is used as a ठीक है is an example of 14 pin DIP यह कापा 14 pin की 14 pin की एक IC होती इस तरीके से that can be made to a function as a ठीक है हमेशा याद रखिएगा कि 339 IC जो होता आप IC number 339 जो होता है 하겠습니다 यह एक comparator के रूप में use होती है आप लोगों की ठीक है यह कैसे यूज़ होता है कर दोको का एक comparator circuit के रूप में use होती है ठीक है तो answer जो बनेगा option a आप लोगों का right answer आएगा इस तरीके से 355 timer तो अपने आप में एक IC है ठीक है option a आप लोगों का right answer होगा अब अगले question पर आजाएं सतीस जी smiley की जगह पर answer बेजना option बेजना है ठीक है पता चला exam में answer लिखना था वहाँ bubble करना था अगर offline paper हो और आप वहाँ smiley बना कर आगे ठीक है चलिए अगले question पर आजाएं next question को देखें which of the following application includes phase locked loop कि किस application application में phase locked loop यूज होता है तो हमें इसा याद रखेगा PLL circuit जो होता है आप लोगों का feedback में यूज होता है normally modems में भी यूज होता है ठीक है tracking filter में भी यूज होता है और AM या FM decoder या demodulator में भी यूज होता है ठीक है 5552 timer होता है बिलकुल आपका ठीक है तो यहाँ से answer क्या आएगा student इस तरीके से option D आप लोगों का right answer आएगा कि phase log loop ये सारे जो option लिखे गए ये सारे application आपके phase log loop को AM decoder या FM decoder दोनों में यूज होता है ठीक है बिलकुल बिलकुल electronics के book का भी काम चल रहा है वो भी जल्दी आपके सामने पर होगी है ठीक है अगला question देखिए कि rectification efficiency of full wave rectifier बहुए कितना होता है efficiency आपका full wave rectifier का 81% होता है ठीक है और अगर हमें पूस्ता half wave rectifier के लिए तो कितना होता आपका 40.6% होता है ठीक है कितना होता है इस तरीके से 40.6% या जन्रली हम लोग 40% लेकर चलते हैं यह आपका किसके लिए है यह आप लोगों का full wave rectifier के लिए है ठीक है किसके लिए full wave rectifier के लिए अगला question देखिए ठीक है आत्मा नहीं है वह सरीर महीं है अभी जिंदा है वह कहां बेचारों को आपको में ले जा रहे हूं ठीक है अगला question देखिए कि what is the voltage resolution of 8 stage ladder बिलकुल तेजी से answer दें अब यह ऐसे question हो चुके जो आपको बहुत practice कर वा लिए है voltage resolution आपका minimum change of two consecutive levels आपका कि दो voltage level के बीच में minimum change होता है वो क्या होता है resolution और ladder circuit के लिए पूसर है तो कितना हो जाएगा reference voltage is divided by two की power and तो कितना आजाएगा reference voltage is divided by two की power eight तो two four eight sixteen thirty two sixty four one twenty eight and two fifty six तो कितना बन रहा है इस तरीके से reference voltage is divided by two fifty six इस तरीके से तो answer जो बनेगा that is option b आप लोगों का right answer आजाएगा अगला question देखिए in which reason is the operating point stable in tunnel diode कि tunnel diode के लिए किस region में operating points stable होता है तो tunnel diode की जो special property है वो क्या आप लोगों क्या negative resistance region है और उसी negative resistance region में voltage बढ़ने के साथ अगर diode current आपकी बढ़ने की जगा हम लोग ohms law से जानते है कि current is directly proportional to the voltage कि जितना voltage बढ़ाएंगे उतना ही current बढ़ता है और अगर आपका voltage बढ़ाने से current बढ़ने की जगा घट रहा है तो कैसा reason होगा इस तरीके से हमें सा याद रखेगा कि ये आपका negative resistance का reason होगा ठीक है और इस negative resistance के बिलकुल middle point पर इस तरीके सा आप लोगल हमें सा याद रखेगा इसके बिलकुल center point पर आप लोगों का क्या होता है Q point होता है एक total diode के लिए तो हम इस सा याद रखेगा कि कहा होता है इस 마스크रन इस तरीके साप लोगों का negative resistance region में क्या होता है Q point होता है तो option a right answer आजाएगा अगला question देखिए कि doppler effect is applicable to doppler effect क्या होता है इस तरीके से कि frequency में change आपका अगर आपका particle या जो आप लोगों का आपका क्या है इस तरीके से user है आपका ठीक है अगर उस वो moment कर रहा है उसमें अगर moment हो रहा है तो उसके current जो frequency में difference आता है वो क्या होता है इस तरीके साब का doppler effect होता है कहां से question आप लोगों का applied physics से question है इस तरीके से ठीक है तो अब इसको अगर हम बात करते हैं कि इसका effect या applicable होता है तो कहां पर applicable होता है इस तरीके समय सा याद रखेगा कि sound और light दोनों पर applicable होता है इस तरीके से option A आप लोगों का क्या जाएगा right answer आजाएगा ठीक है ठीक है इतना option A क्या जाएगा right answer आजाएगा अगला question देखे इस तरीके से next question आपकी screen पर है तो फटा फट से answer दीजे ज़रा question आप लोगों को optical fiber communication या फिर इसको आप लोग जो आपकी wave theory या आप लोगों का wave reflection या आप लोगों का होता है applied physics में तो वहाँ पर भी इस तरीके से आप लोगों इस question को पढ़ते हैं क्या लिख रहा है question आप लोगों को कि यदि velocity of light की light की speed या light की velocity V light की velocity क्या होती है c होता आपका कितना है 3 into 10 की power 8 meter per second है यह नहीं भी देता तो यह हम लोग जानते है यह constant है यह value इतना ही होता है the velocity of light in material अब material में light की velocity आप लोगों को calculate करनी है यदि refractive index आपका 1.5 है तो refractive index का basic formula आप लोग पढ़े हैं कि refractive index n is a question क्या होता है इस प्रेंट आपका velocity of light in material वी इस तरीके से आपको velocity वी calculate करना है तो यह हो जाएगा c upon n इस तरीके से तो c कितना है इस तरीके से 3 into 10 की power 8 is divided by यह कितना आप लोगों का 1.5 तो कितना हो जाएगा इस तरीके से 2 हो जाएगा तो इस simple आजाएगा आपका 2 into 10 की power 8 थीक है यह कितना हो जाएगा इस तरीके से 2 into 10 की power 8 आप लोगों का क्या हो जाएगा refractive index तो यहाँ से तो वह refractive index नहीं है क्या आप लोगों का velocity of light in material यूनिट क्या हो जाएगा मीटर पर सेकेंड हो जाएगा तो option A आप लोगों का क्या हो जाएगा यहां से right answer हो जाएगा ठीक है इतना basic week हैं क्या करें ठीक है तो सबसे पहले योग A C theoretical चीज़ों को पढ़िए ठीक है theory के subject जितने भी आपके subjects हैं पहलो उनको theoretically आपके नुमेरिकल या आपके derivation वहाँ पर उन चीज़ों को पहले समझे कि पहले basic subject को पढ़िए फिर question पर आईए direct question पर अगर आएंगे तो थोड़ा सा दिक्कत होगी फिर आपको ठीक है तो सबसे पहले subject wise subject को पढ़िए थोड़ा सा फिर उसके बाद question पर आईए तो automatic question होने लगेगा अगला question देखें इस तरीके से solar system is an example of solar system किसका example होता आपका तो हम इसा याद रखेगा इस तरीके से अगर हम दोग solar system की बात करते हैं तो kepler का second law ठीक है अभी आपको पढ़ाएंगे भी satellite में ठीक है क्या कहता आपका कि जितना area cover होगा same time में आपका क्या होगा same area cover होगा किसी भी finite duration के लिए ठीक है तो क्या का इस तरीके से अगर area constant है ठीक है या aerial speed constant है आपकी तो अगर aerial speed constant है इस तरीके से तो अंगुलर मोमेंटप्धी ऑपका constant होगा तो यह एक example है कि इस तरीके का sagtrvation of angular momentum ठीक है तो यहाँ पर आंसर क्या आएगे इस तरीके से option c आप लोगों का right answer बंजाएगा ठीक है क्या correct answer जो आएगहे इस तरीके से आप लोगों का option c आएगा energy का नहीं होता है यहाँ पर याद रखेगा momentum का होता है option C आपका right answer होगा ठीक है तो सभी लोग सारे student video को like करें जादा से जादा share करें इसी तरीके से और answer आप लोग देते रहे हैं अगला question देखिए next question कि आप उसर है which of the following is frequency domain कि कौन सा frequency domain है इसमें तो इसमें एक बात याद रखेगा कि यहाँ पर control system से question आपको ठीक है question कहाँ से student इस तरीके से control system से है और क्या लिख रहा है इस तरीके से कि कौन सा आपका frequency domain में होता है ठीक है तो सबसे पहला अगर हम लोग देखते हैं कि यहाँ अगर हम लोग बात करते हैं student इस तरीके से कि Nyquist criterion की या इसी तरीके से हम लोग देखते हैं कि जो आपका body plot होता है आपका यह दोनों कैसे होते हैं student इस तरीके साब के दोनों के दोनों आपके frequency domain में होते हैं ठीक है दोनों कैसे होते हैं इस तरीके से इस तरीके से ठीक है यह कैसे होता आपका रूट लोकस हो गया यह राउथ हर्टिजियन क्राइटियर जो होता आपका यह कैसे होते हैं आप लोगों के time domain analysis होते हैं आपको क्या बताना था कौन सा frequency domain में नहीं है तो कौन सा नहीं है रूट लोकस नहीं है तो option c right answer होगा ठीक है ठीक है सर फ्लिफ लॉप का question भी करा दीजे विलकुल आपका ठीक है not frequency domain कुछ रहा है ठीक है तो not में कौन आएगा इस तरीके से आप लोगों का अलग-अलग year में पुछे गए question है इस तरीके से ठीक है तो किसी भी subject को neglect ना करें किसी भी topic को neglect ना करें घर से courses करें कि जादा से जादा चीजों को cover up करके जाएं ताकि exam भें कोई भी point शूटे ना आपका ठीक है और इसी type के questions को इसी level के questions को इसी topic जिन topic को हम लोगों ने class म किया भी अभी इन topics related multiple जितने question बन सकते हैं उन question को अपने आप से भी practice करना है student इस तरीके से आप लोगों को और daily इसी तरीके से सुबह 7.45 a.m. पर आपको live रहना है वाकि जितने भी student paid courses में है या जो student जुणना चाहते हैं जो इन subject को और detail में पढ़ना चाहते हैं app को install करें EAD online classes app को install करें और NPCIL, UPPCLJE और ISRO का combined course, detailed course as student आपका वहाँ पर आप लोग join कर सकते हैं directly ठीक है इतना तो 9 बज़े सभी लोग live रहें ठीक है बाकी के questions को जो आप लोगों के UPPCLJE का 2014 का paper है उसको solution करेंगे और कुछ numericals को discuss करते हैं तो आज के session के लिए thank you students कता है झाल